Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप सबके साथ कलेजी पनीर की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं कलेजी पनीर की रेसिपी। सबसे पहले मैंने यहाँ मसाले के लिए लंबी कटी हुई प्याज ली है, अदरक के पीसेस, कुछ ग्रीन चिलीज़, रेड चिलीज़, ये कुछ लौंग और काली मिर्च है, ये बड़ी इलायची और छोटी इलायची, ज़ीरा और कुछ तेज़पत्ता है और ये मैंने कुछ टमाटर लिए हैं। मैं इसका भी फाइन पेस्ट बनाऊंगी। आप देख सकते हैं मैंने इन सब मसालों को एक साथ करके पीस लिया है, थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके। अब मैं एक कढ़ाई में तेल को गर्म कर रही हूँ। अब मैं इसमें पनीर को फ्राई करूँगी। मैंने एक इंच के पीसेस किए हैं पनीर के और ये तकरीबन 250 ग्राम पनीर है। आप अपनी नीड के अनुसार ही पनीर लें। अब मैं इस पनीर को हल्का फ्राई कर लूँगी। ये देखिए हमारा पनीर ब्राउन होना शुरू हो गया है। हमें इसी इस तरीके से तरीके से ही फ्राई करना है। अब मैंने इसमें लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, गरम मसाला पाउडर और कुछ कसूरी मेथी डाल ली है। अब मैं इसमें दो चम्मच भर के सोया सॉस डालूंगी। ये हम पनीर को मैरिनेट कर रहे हैं। एक टेबलस्पून और डालेंगे हम इसमें। आप देख सकते हैं। अब हम इसको इसे स्लोली स्लोली मिक्स करना है ताकि सोया सॉस पनीर की हर टुकड़ी में लग जाए। तो ये लीजिए, मैंने इसे पनीर में मिक्स कर लिया है। पनीर का कलर कितना अच्छा लग रहा है आप देख सकते हैं। तो चलिए हम उसी कढ़ाई में तेल को गरम करेंगे और कुछ तेज़पत्ता, ज़ीरा, थोड़ी सी हींग और प्याज को डाल लूँगी। मैंने प्याज को फाइन कट करके रखा है। मैंने यहाँ पे दो बड़ी प्याज़ ही ली थी। अब मैं प्याज को भून लूँगी। जब हमारी प्याज हो जाए तो मैं उसमें तेल में ही कुछ मसाले डालूँगी। हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर भी डालूँगी मैं इसमें फॉर द कलर. ये कश्मीरी लाल मिर्च है। आपको इसे मिक्स कर लेना है। तेल में मसाले डालने से कलर काफ़ी अच्छा आता है। अब मैं इसमें अपने पिसे हुए मसालों को डाल लूँगी। ये देखिए, आपको इसे ऐसे मिक्स करना है। आप देख सकते हैं हमारा कलर कितना ब्राइट आया है और कितना अच्छा लग रहा है मसाला। मसाला पक गया है कि नहीं, इसका सिर्फ एक ही तरीका है जानने का कि मसाला भूनते भूनते एकदम काला हो जाता है, जैसे कलेजी पनीर की ग्रेवी होती है, बिल्कुल ब्लैक और हल्की सी रेड। देख सकते हैं अभी हमारा मसाला हल्का सा पीला है। अब हमें इसे अच्छी तरीके से भूनना है फ्रेंड्स। अब मैं इसमें थोड़ा सा गरम मसाला डाल दूँगी। इसे भी हमें इसके साथ मिक्स कर लेना है। आपको लगे तो थोड़ा आप थोड़ा सा इसमें पानी भी ऐड कर सकते हैं। ये देखिए हमारा मसाला येलो से ब्लैक होना शुरू हो गया है। आपको मसाले को इसी तरीके से लगातार चलाते रहना है। अब मैं इसमें दो चम्मच घर की फ्रेश क्रीम डालूंगी। ये मैंने अपने घर पे ही निकाल के रखी हुई थी। आप अमूल की भी फ्रेश क्रीम यूज़ कर सकते हैं। अब मैंने इसको इसमें मिक्स कर लिया है। क्रीम डालने से इसका कलर काफ़ी अच्छा आ गया है और ग्रेवी हमारी काफ़ी रिच बन गई है। अब कुछ देर भुनने के बाद मैंने इसमें टमाटो की प्यूरी ऐड कर दी है।
फ्रेंड्स, आपको मसाले को प्रॉपर भूनना है। मैं यहाँ वीडियो फास्ट मोड पे कर रही हूँ, इसलिए आपको लग रहा है मैं जल्दी जल्दी डाल रही हूँ, लेकिन आपको अच्छे से इसे बनाना है। ये देखिए हमारा कलर कितना अच्छा आया है ग्रेवी का। हमारी ग्रेवी काफ़ी थिक भी हो गई है। अब आपको इसे कुछ देर ऐसे ही भूनना है जब तक कि तेल ऊपर ना आ जाए। आप देख सकते हैं हमारे मसाला अच्छे से भून चुका है, इसका तेल ऊपर आ चुका है। अब मैं इसमें पनीर के पीसेस को ऐड कर दूँगी और आपको इसमें कोई भी एक्स्ट्रा सोया सॉस डालने की ज़रूरत नहीं है, जितना हमने पनीर में लगाया है उतना काफ़ी है। आप इस तरीके से ज़रूर बना के देखें, आपको बहुत ही पसंद आएगी। ये बिल्कुल नए तरीके से है कलेजी पनीर की रेसिपी। बिल्कुल होम इंग्रेडिएंट्स हैं, ये बेसिक इंग्रेडिएंट्स हैं, ये अक्सर आपके घर पे होते हैं, आपको कुछ भी बाहर से लेने की ज़रूरत नहीं है। अब मैं इसमें थोड़ा सा नमक डाल लूँगी। सॉल्ट टू टेस्ट ही रखना है, जितना आपको पसंद हो आप उतना ही सॉल्ट डालें। अब आपको ग्रेवी को थोड़ा सा पानी डालकर उबाल लेना है। मैंने इसमें उबला हुआ पानी डाला है। मैंने इसमें थोड़ा ही पानी डाला है फ्रेंड्स, आप अपने नीड के अनुसार इसमें पानी डालें। ये देखिए हमारी ग्रेवी पक चुकी है। अब मैं इसे उतार लूँगी। ये लीजिए कि तैयार है हमारी kaleji paneer. Please like, share and subscribe. If you like my video please share my video. Thanks.